आज मैं बात करने जा रहा हूँ प्रोग्राइमिंग के बारे में जैसे कि आप लोग पता ही होगा कि प्रोग्राइमिंग अभी के जमाने में बहुत ही पॉप्यूलर चीज बन चुका है तो बहुत कोई है जो कम्प्यूटर और लैप्टॉप ना होने के कारण प्रोग्राइमिंग प्रैक्टिस नहीं कर पाते हैं रुप जाते हैं तो आज में दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे वो लोग mobile phone android में programming practice कर सकते हैं पहले तो आपको जाना है play store पे play store पे जाके search करना है cppdroid cppdroid search करने के बाद जो first में app दिखेगा cppdroid c++ IDE उसको install कर लेना है तो मैंने पहले से इंस्टॉल किया हुआ है तो मैं आपको open करके दिखा देता हूँ आपको जैसे instruction side में दिख रहा होगा तो आप instructions भी follow कर सकते हैं तो यहाँ पे मैं एक basic coding लिखूंगा c++ में वही hello world वाला basic coding coding लिख लेने के बाद save button ले click करना है जो एकदम उपर में left side में है जैसे कि दिख रहा है आपको यह save हो चुका है वह asterix sign हट चुका है मतलब यह save हो चुका है उसके बाद वह thunder वाला sign में click करना है जैसे कि उसको बोलते है compile sign फिर आपको run करना है तो आपको दिख रहा है output compile करने के बाद एक out message आता है कि compilation complete उसके बाद आपको run करना है अगर कोई error आएगा तो नीचे error दिखा देगा thanks for watching please please subscribe my channel अगर वीडियो अच्छा लगा तो like comment and share के लाद के लाद के लाद स csak जुए ऑ्र वाद आपके ल editor कि में सेभ्सर व Scilly सック tread